अस्सलाम friends, welcome to ClassicEntertainment channel, जहां हम आपके लिए ले आए हैं अ कंप्लीट रोमांटिक नॉवेल Kuch Is Tarah, रिटन बाय Kanwal Ikram, जिसका आपको यकीनन बेसब्री से इंतज़ार होगा और उम्मीद है आप इसको यकीनन पसंद करेंगे। तो चलते हैं नॉवल की तरफ, मगर उससे पहले हमारी वीडियो को लाइक और हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और आइकॉन बटन दबाना ना भूलें ताकि हमारी नई आने वाली वीडियोस आपको सबसे पहले देखने को मिले। तो चलते हैं नॉवल की तरफ। Kuch Is Tarah, रिटन बाय Kanwal Ikram. कुछ इस तरह मिल हमसे, कुछ इस तरह हम नवाई हो। फूलों की एक बस्ती में खुशबुओं के संग रसाई हो। कुछ दिल भी यूं मिल जाएं, ना इनमें कभी जुदाई हो। आंखें यूं हमराज बने, बरसों की जैसे आशनाई हो। मोहब्बत की एक बेल उगे, दिल को दिल से जोड़ चले। कुछ इस तरह मिल जाएं सितारे हमारी किस्मत के, हाथों की लकीरों में जैसे एक ही तस्वीर बसाई हो। वो तस्वीर हो मन चाहे साथी की, देख के जिसको जिंदगी भी मुस्काई हो। अज़ Kanwal Ikram. उफ, एक तो ये गाड़ियों वाले पता नहीं अपने आप को समझते क्या हैं। नहीं बाप की सड़क है जो बिचकर गाड़ी चलाते हैं। वो तपे हुए लहजे में कहती दूर जाती गाड़ी को कोस कर अपने कपड़ों को देखने लगी जो कीचड़ से भर गए थे। सफ़ेद शलवार पे पिंक कलर की प्रिंटेड कमीज पहन रखी थी, जिसका गुलाबीपन अब कीचड़ की वजह से गदला हो रहा था। सर पर दुपट्टा ओढ़ कर कंधों पर लॉन की कढ़ाई वाली चादर ओढ़ रखी थी। एक हाथ में कुछ फाइल्स जबकि कंधे पर शोल्डर बैग लटका रखा था। माथे पर नागवारी के बल डाले, आंखों पे गोल फ्रेम का नज़र का चश्मा लगाए वो इस दुनिया से बेजार लग रही थी। वो आज फिर एक कॉलेज में डेमो देने गई थी। डेमो देने के बाद वो उसे ये कहकर जाने का अंदिया दे चुके थे कि वो कॉल करेंगे। उनकी बात सुनकर वो दिल महसूस कर ये सोचती कॉलेज से बाहर निकल आई थी कि करेंगे भी कॉल या नहीं। वो उर्दू लिटरेचर में ग्रेजुएशन कर चुकी थी और अब जॉब करना चाहती थी, लेकिन जहाँ जहाँ भी कोशिश की थी नाकामी ही हुई थी। उसके ग्रेड्स के साथ उसका सी जी पी ए भी अच्छा था। स्कूल में टीचिंग का तजर्बा भी था, मगर फिर भी वो रद्द करती जाती थी। किसी भी कॉलेज में जाकर टीचिंग के लिए अप्लाई करने पर सबसे पहले उसे सबकी हैरत भरी नज़रों का सामना करना पड़ता था। वजह उसका सरापा था और उसे लगता था वो औरत टाइप नहीं लगती, तभी उसे जॉब नहीं मिलती। हाय, उसकी बदगुमानियाँ जो काफ़ी हद तक दुरुस्त भी थीं।
चौबीस साल की हो गई थी, मगर वज़न अभी तक चवालीस किलो था। दिखने में वो कोई कॉलेज गर्ल लगती थी। कुछ उसके चेहरे की मासूमियत और हल्की गंदमी रंगत की कशिश का असर था कि सभी उसे छोटा समझते थे। खूबसूरत और पुरकशिश नैन नकूश, सादगी भरा अंदाज, छुई मुई सा वजूद और बड़ी बड़ी काली आंखों पे सियाह नज़र का चश्मा लगाए वो देखने वाले को ठिठकने पर मजबूर कर जाती थी। बारिश का मौसम था, तभी रास्ते कीचड़ से भर गए थे और कहीं कहीं पानी भी खड़ा था। आज उसका इरादा दो तीन
कॉलेजेस में जाकर इंटरव्यू देने का था, मगर पहले ही इंटरव्यू के बाद उसका हुलिया ख़राब हो गया था। एक नज़र अपने ख़राब कपड़ों पर डालकर वो आसमान की तरफ देखने लगी।
जानती हूँ कुछ बेहतर ही सोच रखा होगा आपने मेरे लिए, मगर ऐसे भी कोई करता है भला? आसमान की तरफ देखती मुंह फुलाए वो कह रही थी, जैसे अल्लाह पाक से हम कलाम हूँ। चल नूरे, तेरी बेडलक ही ख़राब है, खफकी से कहती वो सर पर दुपट्टा दुरुस्त करती एक बार फिर चलने लगी। आने जाने वाले उसके ख़राब कपड़ों को मुस्कुरा कर देखते उसे गुस्सा चढ़ा रहे थे, मगर वो जब्त किए नज़रअंदाज करती चलती रही। अचानक उसे महसूस हुआ जैसे कोई उसके पीछे चल रहा हो। उसने मुड़कर देखा तो एक मर्द उसके पीछे चला आ रहा था और उसकी तरफ देख रहा था। नूरे को कुछ दुरुस्त ना लगा। छठी हिस्स ने खतरे का अलार्म बजाया तो उसके कदमों की तेज़ी में इजाफा हुआ। मुड़कर तेज़ तेज़ चलती वो उस शख्स से पीछा छुड़वाना चाहती थी जो अब उसके पीछे भागना शुरू हो चुका था। उसने भी भागना शुरू कर दिया। वो इस वक्त एक गली में थी जो बिल्कुल सुनसान थी। मिस, रुके, बात सुने मेरी, वो शख्स फूले सांसों से कहता उसे रोकने की कोशिश में था, मगर वो रुकती तो सुनती ना। ऐसा नहीं था कि वो डरपोक थी, मगर इस वक्त अकेली थी और अपनी बिसात से भी वाकिफ थी कि तन्हे तन्हा उस हट्टे कट्टे मर्द का मुकाबला नहीं कर सकती। पागल लड़की, रुक जाओ। अब की बार वो बिल्कुल उसके पास पहुंचकर उसे अपनी तरफ पलटा कर चीखा तो वो दहल कर रुकी। नज़र उसकी गिरफ्त में मौजूद बाजू पर पड़ी तो झटके से बाजू छुड़वाया। क्यों पीछा कर रहे हो मेरा? एक अकेली लड़की देखी नहीं कि उसके पीछे लग जाते हैं। शक्ल से तो शरीफ लग रहे हो, मगर करतूत तो बिल्कुल सियाह हैं। वो क्या कहते हैं, शक्ल मोमिना और करतूत काफिराना। अब रास्ता छोड़ो वरना चीख चीख कर सबको इकट्ठा कर लूंगी, और जो दुर्गत बनेगी ना वो अलग। चटक कर कहती वो सामने वाले को शौक से मुंह खोलने पर मजबूर कर गई थी। नहीं मतलब क्या उसकी शक्ल इतनी डरावनी थी कि कोई भी उसे लड़कियों का पीछा करने वाला समझ लेता? उसकी अम्मी तो उसे बेबा बच्चा कहती थी। मतलब क्या है आपकी बात का? शक्ल से लोफर लग रहा हूँ आपको? भलाई का तो ज़माना ही नहीं रहा। उसके सुर्ख होते चेहरे को देखकर वो भी गुस्से से इस्तफसार करने लगा था।
वही तो कह रही हूँ, शक्ल से लोफर नहीं लगते, लेकिन एक अकेली लड़की का पीछा करने वाला लोफर ही होता है। अब मेरे पीछे आने की कोशिश की तो डंडे से मारूंगी। वो निडरपन से कहती जाने लगी थी। उसकी बदतमीजी पर वो सुलग कर रह गया था। ओ हेलो, लेडी डायना हूँ ना जो तुम्हारा पीछा करेगा। मैं तो भला सोच कर ये फ़ाइल वापस करने आया था, मगर तुमसे भलाई महंगी पड़ गई है। वो आपसे तुम पर आया था और वो जो जा रही थी उसकी बात सुनकर अपने हाथों को देखा जो खाली थे। मतलब वो अपनी परेशानी में अपनी फ़ाइल पीछे ही कहीं गिरा आई थी जो उस मर्द के हाथ में थी। झटके से पलटती वो उसके सामने जा खड़ी हुई। स्याह रंग की फ़ाइल उसी की तो थी।
ये मेरी है
सर, वो सदमे से बोली। उसे समझ ना आया कि वो पूछ रही है या बता रही है। होगी, मगर अब ये मेरी है। लापरवाही से कहकर वो चलने लगा। वो बाइक पर जा रहा था जब उस लड़की के हाथ से फ़ाइल गिरती देखकर बाइक रोक कर फ़ाइल उठाता उसके पीछे आया। देखो, ये मेरी फ़ाइल है, तुम्हारे किसी काम की नहीं, तो मुझे वापस कर दो। उसने बेचारगी से कहा। अंदाज इल्तिजा करता हुआ था। मेरे करतूत काफिराना है और अंदाज लोफरों वाले, तो फिर मैं शराफत से कैसे वापस करूंगा? उसने फ़ाइल हाथों में घुमाते उसकी बेबसी का मजा लिया।
मुझे लगा था तुम मेरा ताकुब कर रहे हो, बस इसीलिए ये मुझे दे दो। नूरे ने एक बार फिर इल्तिजा की, साथ में अपने रवैये की वजाहत भी की। वो कभी भी ये ना करती अगर उस फाइल में उसके ओरिजिनल डॉक्यूमेंट्स ना होते। ताकुब करने का मतलब ये तो नहीं कि नीयत गलत है। बगैर कुछ जाने मेरी बेइज्जती की है तुमने। माफ़ी मांगो फिर कुछ सोचूंगा। उसका हाथ फाइल की तरफ बढ़ता देखकर वो फाइल वाला हाथ उसकी पहुंच से दूर कर गया। वैसे भी वो पाँच फुट की लड़की उसके हाथ तक नहीं पहुंच सकती थी।
वो पाँच फीट नौ इंच का था। वो उछल कर भी कोशिश करती तो नाकाम रहती। उसकी बेबसी अब मुकाबिल को मज़ा दे रही थी। कुछ देर पहले जो गुस्सा अपनी बेइज्जती पे आया था अब ख़त्म होता महसूस हो रहा था।
मैं माज़रत चाहती हूँ तुमसे, प्लीज़ ये फ़ाइल मुझे वापस कर दो। उसने जल्दी से माज़रत की थी। नज़रें उस वजी शख्स पर खड़ी थीं जो सामने खड़ा था। बालों को नफासत से सेट किए, तीखे नकूश, चेहरे पर संजीदगी, ब्लू ड्रेस शर्ट और ब्लू ही ड्रेस पैंट में मलबूस इकतीस बत्तीस साला वो शख्स काफ़ी दिलकश लग रहा था। उसकी रंगत काफ़ी शफाफ थी, जिस पर सियाह बियर्ड बहुत अच्छी लग रही थी। वो एक दिलकश शख्स था, मगर नूरे को इस वक्त जहर लग रहा था। तमीज़ से माफ़ी मांगो, वो ज़रा अकड़ कर बोला था। वो अपनी बेबसी पर दांत खचखचा कर रह गई। मैं माजरत करती हूँ जनाब, आप मेहरबानी करके मुझे मेरी फ़ाइल वापस कर दें। वो लब भींचते तमीज़ से बोली तो वो सर पीछे फेंक वो फ़ाइल पीछे फेंक कर हंसा।
वेरी गुड। आइंदा किसी से बदतमीज़ी करने से पहले सोच ज़रूर लेना। सर झटक कर कहता वो उसकी फ़ाइल उसकी तरफ बढ़ा गया। और अपनी चीज़ों की हिफाजत करना सीखो। दुआ है कि कभी आमना सामना ना हो। संजीदगी व नागवारी से कहकर वो आगे बढ़ गया, जबकि उसकी पुश्त देखती वो उसको खा जाने वाली नज़रों से देखकर रह गई। अल्लाह करे कभी तुम्हारी शक्ल ना देखनी पड़े, बदतमीज़ इंसान। गुस्से से कहकर वो भी जाने के लिए मुड़ी थी। अब जाने उनकी दुआएं कबूलियत की सनद पाने वाली थी या नहीं, मगर ज़िंदगी एक नया रुख लेने वाली थी जिससे दोनों ही अनजान थे। वो जिस वक्त घर पहुंचा दो बज रहे थे। सीधा सामने मौजूद कमरे की तरफ गया जहां उसकी जन्नत मौजूद थी। वो कमरे में पहुंचा तो वो अलमारी से कपड़े निकाल रही थी। मुस्कुराता हुआ उनके करीब पहुंचा और अचानक से सलाम किया। हसन, डरा दिया मुझे। वो दिल पर हाथ रखती पलट कर खफगी से गोया हुई। वो अपने काम में इतनी मसरूफ़ थीं कि उसके कदमों की आहट भी सुन नहीं पाई थीं, तभी डर गई थीं। सच में? मसनूई हैरत से बोलता वो उनको मुस्कुराने पर मजबूर कर गया। हाँ तो यूं दबे कदम आओगे तो डरूंगी ही ना मैं। उन्होंने उसे घूरा तो वो सर हिलाता अलमारी के पट बंद करके उन्हें साथ लिए बाहर आया। बहुत भूख लग रही है, खाना निकाल दें। उनका रुख किचन की तरफ करता वो खुद कुछ भी सुने बगैर अपने कमरे में घुस गया। जानता था अगर यहाँ रुका तो उनके शिकवे शुरू हो जाएंगे कि हर काम माँ से करवाता है, शादी नहीं करता, अगर शादी कर ले तो बच्चों की तरह माँ का पल्लू पकड़ना, फरमाइशें ना करे। पिछले तीन साल से वो उसे शादी के लिए मना रही थी, मगर वो था कि हामी ही नहीं भरता था। अब तो इकतीस साल का हो गया था और नईमा बेगम की फ़िक्र उरूज पर रहने लगी थी, मगर हसन को कोई परवाह ही नहीं थी। अब वो नईमा बेगम को क्या बताता कि वो उनकी वजह से शादी नहीं करना चाहता। वो अपनी माँ से बहुत प्यार करता था और अपने लिए ऐसी शरीक हयात चाहता था जो उसी की तरह नईमा बेगम से प्यार करे, उन्हें अपनी सास नहीं माँ समझे। वो नहीं चाहता था कि अपनी
ज़िंदगी में
ऐसी लड़की को जगह दे जो उनसे बेजार होकर उनको बोझ समझने लगे। वो उनका इकलौता बेटा था और अपनी ज़िंदगी में मगन होकर उनको नज़रअंदाज नहीं करना चाहता था। नईमा बेगम ने उसे कई तस्वीरें दिखाई थीं, मगर वो बगैर देखे इनकार कर जाता था। अब तो नईमा बेगम ने भी ज़िद सी बांध ली थी कि उसकी शादी करवा कर ही दम लेंगी। वो फ्रेश होकर आया तो नईमा बेगम हॉल में मौजूद छोटे से डाइनिंग टेबल पर खाना लगा चुकी थी। वो बैठकर खाना खाने लगा तो नईमा बेगम भी उसके करीब ही बैठ गईं। कब तक अपनी माँ से मिन्नतें करवाने का इरादा है? नईमा बेगम ने लहजे में बोझल बनाए पूछा था, जबकि वो उसकी भीगी आवाज़ महसूस करते चौंका।
क्या हुआ है? ऐसा क्यों कह रही हैं? वो परेशान हो उठा था। फ़ौरन खाना छोड़कर उन्हें देखने लगा। जैसे तुम तो जानते ही नहीं, तुम्हारे बाबा होते तो आज मुझे तुमसे पूछने की ज़रूरत ना पड़ती, बल्कि खुद ही हर फैसला कर लेती। नईमा बेगम ने दुपट्टे के पल्लू से आंखें खुश्क करते कहा, जो अब भीगने लगी थीं। अम्मी प्लीज़ रोएं तो मत, बताएं तो सही हुआ क्या है? इस खाकसार से क्या गलती हो गई? उसने नईमा बेगम के दोनों हाथ थामे पूछा था। पिछले तीन साल से मैं एक ही रोना रो रही हूँ कि शादी कर लो, और तुम पूछ रहे हो हुआ क्या है? तुम्हारी उम्र के लड़कों बल्कि मर्दों के तीन तीन चार चार बच्चे हैं और तुम अभी तक छड़े छाड़ घूम रहे हो, उन्होंने गुस्से से कहा। तो उन्होंने फैमिली प्लानिंग करते वक्त वक्फा नहीं रखा होगा ना? अचानक से उसकी ज़बान फिसली तो वो घूर कर उसे देखने लगी। वो उनकी नज़रों से गड़बड़ा कर फिर से खाना खाने लगा। बात को बदलो मत, मैंने फैसला कर लिया है, अब तुम्हारी शादी होगी और तुम्हारे इनकार की कोई गुंजाइश नहीं है, उन्होंने दो टोक कहा, मगर वो बेनियाजी से खाना खाता रहा। तुमसे बात कर रही हूँ हसन, उन्होंने उसकी बेनियाजी पर उसके आगे से ट्रे अपनी तरफ खिसका ली। भूख लगी है मुझे, बच्चों की तरह मिनमिनाता वो ट्रे फिर से अपनी तरफ खाना खाने लगा। इकतीस साल के हो गए हो, मगर हरकतें अभी भी बच्चों वाली हैं, उन्होंने तास्सुब से कहा तो वो दांत निकालता पानी पीने लगा। मैं संजीदा हूँ हसन, कल ही मैं एक रिश्ते वाली को बुला रही हूँ और जल्दी तुम्हारा रिश्ता देखने जाएंगे, उन्होंने संजीदगी से कहा तो वो भी संजीदा होता उनकी तरफ मुतवज्जह हुआ। आप समझती क्यों नहीं, मुझे शादी नहीं करनी, हसन ने नरमी से उनके हाथ थामते इल्तिजा की थी। निकाह सुन्नत है हसन, और मैं तुमसे पूछ नहीं बता रही हूँ कि अब तुम्हारी शादी होगी। अगर तुमने इनकार किया तो मैं अपना जनाजा उठाने का हक तुमसे छीन लूँगी। नईमा बेगम की बात पर उसने बेयकीनी से उन्हें देखा। कितनी आसानी से वो इतनी बड़ी बात बोल गई थी, वो भी सिर्फ उसकी ज़िद तोड़वाने को। आप ऐसा कैसे कर सकती हैं मेरे साथ? उसने सदमे से पूछा। माँ हूँ मैं, कुछ भी कर सकती हूँ, जिससे तुम मुझे रोक नहीं सकते। और फिक्र मत करो, मैं जानती हूँ कि तुम शादी से क्यों इनकारी हो। मैं वैसी ही लड़की लाऊंगी जैसी तुम चाहते हो। उन्होंने उसे तसल्ली दी तो वो गहरा सांस भर गया। ठीक है, जैसा आपकी मर्जी। अगर आप इसी में खुश हैं तो मुझे कोई एतराज़ नहीं, मगर एक बात याद रखिएगा, मुझे खूबसूरती से नहीं खूबसूरती से फ़र्क पड़ता है। वो जो कोई भी हो, खुश अखलाक और अपनी सास को माँ समझने वाली हो, बदतमीज़ हरगिज़ ना हो।
और ना ही ज़बान दराज। उसने ट्रे एक तरफ खिसकाते हामी भरी तो वो खुशी से निहाल होती उसका माथा चूम गई। मेरा राजा बेटा, फिक्र मत करो, वो बहुत अच्छी होगी, उन्होंने कहा तो सर हिला गया। उसे अपनी माँ की खुशी अजीज़ थी। अगर उनकी खुशी उसकी शादी में थी तो वो भी राज़ी था। पहले ही वो काफ़ी देर कर चुका था, अब उन्हें दुखी नहीं करना चाहता था। अब बस उसकी एक ही दुआ थी कि उसकी होने वाली शरीक सफ़र मोहब्बतों के एहसास से गुंधी हो। कुछ देर बाद खाना खाकर वो अपने कमरे में आराम करने चला गया, जबकि नईमा बेगम फ़ोन पर रिश्ते वाली बुआ का नंबर मिलाने लगी थी, जो कुछ दिन पहले ही उन्होंने अपनी पड़ोसन सुलेखा से लिया था। ये छोटा सा दो अफराद का घराना था उस्मान साहब का। उनकी अहलिया नईमा बेगम थी, जबकि एक ही बेटा था जो उनकी आंखों का तारा था। नईमा बेगम को खुदा ने सिर्फ एक बेटे से ही नवाजा था, जो उनकी मोहब्बतों का वाहिद हकदार था। उस्मान साहब एक गवर्नमेंट टीचर थे। उनका इंतकाल कुछ बरस पहले हो चुका था। इस वक्त हसन यूनिवर्सिटी में था, जब एक रात हार्ट अटैक से जाम बरना होते उस्मान साहब इस दार-फ़ानी से कूच कर गए थे। नईमा बेगम का खुदा के बाद बस एक ही सहारा रह गया था, जो कि उनका बेटा था। हसन ने ही इस मुश्किल और गम के वक्त में खुद
को और अपनी माँ को संभाला था। रिश्तेदार दूर दराज शहरों में रहते थे, जो किसी खुशी गमी के फंक्शंस पर ही मिलते थे।
उस्मान साहब की सेविंग से हसन ने अपनी पढ़ाई मुकम्मल की थी और साथ में पार्ट टाइम बच्चों को ट्यूशन देकर घर का खर्च चलाया था। उस्मान साहब की पेंशन भी हर महीने आ जाती थी, मगर वो नाकाफ़ी थी। यूं ही वक्त गुजरा था और फिर पढ़ाई मुकम्मल होने के बाद उसने प्राइवेट स्कूल के साथ एकेडमी पढ़ानी शुरू कर दी थी। अभी उसे प्राइवेट जॉब करते दो साल ही हुए थे जब नईमा बेगम ने अपनी तन्हाई से उताते उस पर शादी का जोर डालना शुरू कर दिया था, मगर वो एक कान से सुनकर दूसरे कान से निकाल देता। कुछ वक्त मज़ीद आगे वो गुजरा तो उसने अपने एक दोस्त के तवस्सुत से एक कॉलेज में लेक्चररशिप की जॉब हासिल कर ली। अब वो अपनी जॉब से मुतमईन था, क्योंकि यहाँ की तनख्वाह स्कूल से बहुत बेहतर थी। घर को नए सिरे से रेनोवेट करवाया था। उनका घर दरमियाना मगर बहुत खूबसूरत था। पाँच मरले का ये घर कॉलोनी में वाक़ था। घर के गेट के सामने थोड़ी सी जगह खाली थी, जबकि हॉल में दाखिल होते दाएं तरफ किचन था और एक साथ एक कमरा। हॉल के दरवाजे के साथ दीवान खाने का दरवाज़ा था, जिसका एक दरवाज़ा हॉल में जबकि दूसरा बाहर की गेट की तरफ खुलता था। किचन के साथ ऊपर को जाती सीढ़ियाँ थीं, जिसके पास हॉल में ही खाली जगह पर तरतीब से सोफे सेट किए गए थे, जिनके आगे शीशे का एक टेबल था। ऊपर दो रूम थे, जिनके आगे की जगह खाली थी। रेलिंग के पास छत की तरफ जाती हुई
सीढ़ियाँ थीं, जबकि एक तरफ बालकनी का दरवाज़ा था, जहां खड़े होकर हसन अक्सर चांद को देखा करता था।
हसन ज़्यादातर ऊपर ही रहता था। एक कमरे को उसने स्टडी रूम बना लिया था, जबकि एक कमरे में उसकी रिहाइश थी। नीचे वाले कमरे में नईमा बेगम होती थी। वो ऊपर कम ही जाती थी कि उनसे बार बार सीढ़ियाँ नहीं चढ़ी जाती थीं। वो दोनों अपनी ज़िंदगी में खुश मुतमईन थे, मगर अब नईमा बेगम अपनी बहू लाना चाहती थी और हसन के मुंह से इकरार सुनकर वो कितना खुश हुई थी, लफ्ज़ों में बयान नहीं कर सकती थी। वो घर में दाखिल हुई तो धप धप करती तख्त पर जा बैठी। चादर कंधों से उतार कर गोल मोल करके साइड पर फेंकी, पाँव से सैंडल उतार कर नीचे फेंकते पाँव सहलाए। अभी वो दुपट्टे का भी यही हाल करती जब कमर पर पड़ने वाली धप से वो गिरते गिरते बची। अम्मा! वो एहतजाजन चीखी तो एक और धप उसके कंधे की जीनत बनी। अम्मा की बच्ची, ये कोई तरीका है तुम्हारा? जरा लिहाज नहीं कि जरा संभाल कर रखो ये सब जो तुम्हें ही इस्तेमाल करना है। कल को ससुराल जाकर मेरी नाक ही कटवाओगी तुम। वो उसे ताने मारती हुई चादर और जूता उठाकर मुड़ी। फिकर नॉट, टेक हौसला अम्मा, मैं तेरी नाक ससुराल लेकर नहीं जाऊंगी। बेनियाजी से कहकर वो उठ खड़ी हुई। जब वो उसकी तरफ मुड़ी, उनके ख़तरनाक तेवर देखकर वो गड़बड़ाई और जल्दी से कान पकड़कर माफ़ी मांगती अंदर भागी। वो नफ़ी में सर हिलाकर ख़ुद भी अंदर की जानिब बढ़ गई। बरामदे में एक तरफ उसका जूता रख कर चादर उसके कमरे में लटकाई। वो कमरे में मौजूद अटैच बाथरूम में थी। उसके कमरे से बाहर आकर उन्होंने उसके लिए खाना निकाला और बरामदे में आकर टेबल पर रखा। कुछ देर बाद वो भीगा चेहरा खुश्क करती बाहर आई। चेहरा खुश्क करके चश्मा आंखों पर जमाया और खाना खाने बैठ गई। क्या बना? उन्होंने उम्मीद लिए पूछा तो वो यासियत से सर झटकती बगैर उन्हें देखे बोलने लगी, वही जो हमेशा बनता है। लहजा
अफसोस भरा था। उसकी उदासी देखते वो भी उदास हुई।
चलो कोई नहीं, अल्लाह ने कुछ बेहतरीन ही सोचा होगा। अगले ही पल उसे तसल्ली दी तो वो फीका सा मुस्कुरा दी। पता नहीं वो बेहतरीन कब मिलेगा, उसने जवाब देने की बजाय दिल में सोचा था। उनके सामने वो नाउमीदी की बातें करके उन्हें परेशान नहीं करना चाहती थी। कल खालिदा आपा आई थी। उसे खामोशी से खाना खाते देखकर उन्होंने इतला दी तो वो चौंक कर उन्हें देखने लगी। वो क्यों आई थी? उनका आना कभी उनके लिए खुशी का बाइस नहीं बना था कि वो हमेशा ही अपनी धौंस जमा कर चली जाती थीं। तभी अब भी उसके माथे पर बल पड़े थे। कह रही थी कि तुम्हारी शादी की उम्र हो गई है। ज़ोहरा बेगम ने कहा तो वो गहरा सांस भर गई।
उन्हें मेरी फ़िक्र क्यों होने लगी? आज तक तो बस ताने ही मारे हैं उन्होंने। नूरे ने चटक कर कहा तो उन्होंने उसे घूरा। बदतमीजी नहीं करते, फूफो हैं तुम्हारी तो तुम्हारा भला ही सोचेंगी। उन्होंने तका तो वो सर झटक कर रह गई। हम्म, सोच ही नाने वो मेरा भला, कहकर वो पानी पीने लगी। एक और बात भी की है उन्होंने, और वो जवाब हाँ में ही चाहती हैं। जोहरा बेगम ने कहा तो वो सवालिया नज़रों से उन्हें देखने लगी। ऐसी कौन सी बात है? उसने अचंभे से पूछा। उन्होंने हमाद के लिए तुम्हारा रिश्ता मांगा है। जोहरा बेगम ने कहा तो खाने से हाथ रोक कर कुछ पल उन्हें देखती रही। फिर जो हंसी तो हंसती चली गई। सर पीछे फेंक कर हंसती वो जोहरा बेगम को पागल ही लगी थी। इसमें हंसने वाली कौन सी बात है नूरे? उन्होंने ताज्जुब से पूछा तो वो हंसी रोक कर उनकी तरफ मुतवज्जा हुई। हंसने के बाइस आंखों से पानी बहने लगा था, जिसे ऐनक उतार कर साफ किया और चश्मा वापस आंखों पे लगाया। पैंतीस साल का मोटा गेंडा, इतनी बड़ी तोंद, आधे सर से गंजा और अकल से पैदल इंसान है वो हमाद, जिसका रिश्ता फुप्पो नूरे के लिए लाई है। शरारत से मुस्कुराती वो इन्हें नफ़ी में सर हिलाने पर मजबूर कर गई। बड़ा है वो तुमसे, ज़रा तमीज़ से जिक्र करो उसका। उन्होंने नूरे को टोका तो वो आंखें घुमा गई। यही तो मैं कह रही हूँ कि वो बहुत बड़े हैं मुझसे। फूफो से कहिएगा कि हमाद अंकल के लिए आंटी हमीदा ढूंढे। नूरे उनके ज़हीन और फतीन और ओवर हैंडसम बेटे के हरगिज़ भी लायक नहीं है। बज़ाहिर नरमी से कहते उसका लहजा शरारत भरा था। मैं बेवा औरत कहाँ से तुम्हारे लिए कोई अच्छा रिश्ता ढूंढूंगी? वो जैसी भी हैं हैं तो हमारी अपनी ना। मैं तुम्हारे मामले में गैरों पर भरोसा नहीं कर सकती। जोहरा बेगम ने कहा तो वो संजीदगी से उन्हें देखने लगी। वो हमारी अपनी नहीं है अम्मी, अपनी होती तो अब्बू के जाने के बाद हमसे मुंह ना मोड़ लेती, हमें हमारी बेबसी और गरीबी के ताने ना मारती, हम गरीबों पे अपनी अमीरी ना झाड़ती। आज उनके बेटे को रिश्ता नहीं मिल रहा तो उन्हें हम याद आ गए। याद है जब मेरे मैट्रिक में अच्छे नंबर लेने पर वो घर आई थी और कहा था कि नूरे तो ऐनक में कोई बूढ़ी औरत लगती है, ऊपर से रंग भी गोरा नहीं है। अब कोई अपने बेटे के लिए एक बुढ़ी तो लाने से रही। आज उन्हें भूल गया कि ये वही बुढ़ी नूरे है जिसे वो बातें सुनाया करती थी। वो भले ही भूल गई हूँ, मगर नूरे को अच्छे से याद है, क्योंकि नूरे खुद पर हुई ज़्यादती कभी नहीं भूलती। नूरे की संजीदा और सपाट अंदाज ने उन्हें उसका जवाब बता दिया था। वो कुछ गलत भी तो नहीं कह रही थी। नूरे के बाप नदीम अहमद के मरने के बाद सब ख़ानदान वालों ने उनसे नाता तोड़ लिया था कि कहीं यतीम बच्ची और बीवी ज़ोहरा की जिम्मेदारी उन पर ना आ जाए।
नूरे तब महज दस बरस की थी जब नदीम अहमद की मौत एक रोड एक्सीडेंट में हो गई। वो वैगन चलाते थे और माल की ट्रांसपोर्ट करते थे। उनकी मौत के बाद कोई ज़रिया आमदन ना था। तभी जोहरा बेगम ने लोगों के कपड़े सिलाई और कढ़ाई करना शुरू कर दिए। जोहरा बेगम के वालदैन हयात नहीं थे और भाई बहन अपनी ज़िंदगियों में खुश थे। वैसे भी आजकल के दौर में कौन किसी का सहारा बनता है। उन्होंने दिन रात मेहनत करके नूरे को तालीम दिलवाई थी। वो उर्दू में मास्टर्स कर चुकी थी। राबिया बेगम ने हमेशा ही नूरे के नज़र के चश्मे, उसके हल्दी की गंदमी रंगत और दुबले पतले सरापे का मजाक बनाया था। उनकी बातों को सुनते कई कई दिन नूरे उदास रहती थी। ये तो जोहरा बेगम थी जो उसे समझाती रहती थी, वरना वो कब का एहसास कमतरी का शिकार हो जाती। जोहरा बेगम उसकी खुशी चाहती थी, तभी उन्होंने सोच लिया था कि वो राबिया बेगम को इनकार कर देंगी, चाहे वो कितना भी बुरा बनाए। पहले भी एक दो रिश्ते आ चुके थे जो नूरे के दुबले पतले सरापे और चश्मे को देखकर इनकार कर जाते थे। वो जाज़िब नज़र खूबसूरत लड़की थी, मगर आने वाली उसके चश्मे और दुबले पतले जिस्म को जवाज़ बनाकर इनकार थाम जाते थे। तभी दिल बर्दाश्ता होकर जोहरा बेगम ने हम्माद के साथ ही नूरे के रिश्ते को लेकर हामी भरना चाहिए थी, लेकिन नूरे के इनकार पर वो भी चुप रह गई थी कि वो अपनी बेटी के साथ कोई ज़बरदस्ती नहीं करना चाहती थी। वो दोनों ही एक दूसरे का सहारा थीं। ये छोटा सा घर उनका आशियाना था जिसके दो कमरे थे। एक जानिब किचन था जबकि कमरों के आगे बरामदा था जिसके सामने एक बड़ी सी ग्रिल लगी थी जिसे वो रात को बंद करके सोते थे। बरामदे के बाद सहन था। सारे घर में पक्का फर्श था। नूरे ने अपने शौक को मलहूज़ खातिर रखते एक तरफ कियारी बनाई हुई थी जिसमें गुलाब और मोती के फूलों के पौधे थे। वो दोनों अपनी इस छोटी सी जन्नत में खुश थीं, मगर कभी कभार जोहरा बेगम नूरे के मुस्तकबिल को लेकर बहुत परेशान हो जाती थीं। अगले दिन वो नए अज़्म से तैयार होती हाथ में फ़ाइल थामे और कंधे पर बैग डाले जोहरा बेगम से दुआएं लेकर निकली थी। जोहरा बेगम ने उसकी कामयाबी की दुआ की थी। जोहरा बेगम अभी भी लोगों के कपड़ों पर कढ़ाई करती थी। हालांकि नूरे कितनी बार उन्हें मना कर चुकी थी, मगर वो हर बार ये कहकर टाल देती कि जिस दिन उसकी नौकरी लग जाएगी वो ये काम छोड़ देंगी। नूरे ने नौकरी तलाश करने की कोशिशें तेज़ कर दी थीं, मगर अभी तक नाकाम ही ठहरी थी। कल की निस्बत आज वो मुकम्मल सियाह लिबास में मलबूस थी। सियाही रंग का हिजाब ओढ़ रखा था जबकि लॉन की चादर कंधों पर डाली हुई थी। मुकम्मल सियाह लिबास और पैरों में सुर्ख रंग के खुस्से पहने वो बहुत दिलकश लग रही थी।
आधे घंटे बाद वो अपनी मतलूबा मंजिल पर पहुंच चुकी थी। रिक्शे वाले को पैसे देकर वो गेट की जानिब बढ़ी। चौकीदार को आईडी कार्ड दिखाकर वो अंदर दाखिल हुई तो इतने बड़े और ख़ूबसूरत कॉलेज को देखकर उसकी आंखें चमक उठी। गुजरने के लिए सड़क की मानंद रास्ता बनाया गया था, जबकि इर्द गिर्द खूबसूरत सी घास उगी हुई थी
जो तराशी हुई थी। पाँच मिनट तक वो चलती रही, फिर बिल्डिंग के पास पहुंची। अंदर
रिसेप्शन में अपने आने का मकसद बताया, जिस पर रिसेप्शनिस्ट ने उसे सर से पाँव तक घूरा। आप टीचिंग की जॉब के लिए इंटरव्यू देने आई हैं? उसने हैरत से सवाल किया तो वो सूरत से सर हिला गई। ओह, मुझे लगा एडमिशन लेने आई हैं। होंठ से कोड़ कर बोलती वो नूरे को जहर से भी बुरी लगी थी। बराए मेहरबानी आप मुझे बताएंगे मुझे कहाँ जाना है? सपाट अंदाज में कहते उसने अपनी नागवारियत छुपाने की ज़रा बराबर कोशिश ना की थी। जी जी बिल्कुल, यहाँ से बाएं जाने मुड़ जाएं, सामने ही कॉन्फ्रेंस हॉल होगा, इंटरव्यूज़ वहीं लिए जा रहे हैं। अब की बार रिसेप्शनिस्ट ने उसके सर्द अंदाज को नोट करके जल्दी से बताया तो वो बग़ैर शुक्रिया कहती उस जानिब बढ़ी। बाएं जानिब चलकर सामने ही उसे कॉन्फ्रेंस हॉल नज़र आ गया, जिसके बाहर लगी कुर्सियों पर कुछ लड़कियां बैठी थीं। वो भी एक कुर्सी पर जाकर बैठ गई। बारी बारी सब लड़कियां अंदर से हो आई थीं और अब उसकी बारी थी। वो बाएतमाद सी चलती अंदर गई। सामने ही एक टेबल के पीछे दो लोग मौजूद थे, जिनमें से एक मर्द और एक औरत थी, जबकि तीसरी कुर्सी खाली थी। वो पूरा एतमाद चाल चलती उनके सामने जा खड़ी हुई और सलाम किया। उन्होंने सलाम का जवाब देते उसे बैठने का इशारा किया तो वो कुर्सी घसीट कर बैठ गई। उन्होंने इब्तदाई तारुफ के बाद उससे चंद सवालात पूछे जो उर्दू लिटरेचर से ही मुतालिक थे। मजबूत लहजे और एतमाद से जवाब देती वो उन्हें मुतासिर कर गई थी। अरे हसन, आओ, अभी ही आखिरी उम्मीदवार बची हैं। आहट पर चौंक कर दरवाजे की तरफ मुतवज्जह होते वो औरत बोली तो उसे लगा शायद एक और शख्स अब उसका इंटरव्यू लेगा। नज़रें घुमाकर आने वाले को देखे बगैर वो सीधी बैठी रही। अस्सलाम वालेकुम, वो सामने बैठता नरमी से गोया हुआ तो नूरे ने चौंक कर सामने देखा, जो अब पुरसुकून सा कुर्सी पर बैठ चुका था और चेहरा उठाकर नूरे को देखा था। दोनों अपनी अपनी जगह थम चुके थे, मगर चेहरे के तासुरात बिल्कुल भी मुख्तलिफ ना थे। नागवारी दोनों की आंखों से आया थी। माथे पर बल पड़ चुके थे और दोनों की सियाह आंखें एक दूसरे पर गड़ी हुई थीं। दोनों का बस ना चल रहा था कि एक दूसरे को जादू की छड़ी घुमाकर गायब कर देते। हमने सवालात कर लिए हैं और मिस नूर बहुत काबिल और पुरएतमाद हैं, हमें ये सीट के लिए मौजू लगी हैं। वो औरत बोली तो हसन ने दांत पीसते नूरे को घूरा। पहले तजर्बा कितना है मिस नूर? हसन ने संजीदगी से पूछा था। ये पहला तजर्बा होगा। हसन को जवाब तमीज़ से दिया था कि अब नौकरी का सवाल था। हम बगैर तजर्बे के आपको नहीं रख सकते, हमारे बच्चों के मुस्तकबिल का सवाल है। हसन ने नफ़ी में सर हिलाया तो नूरे की आंखों की चमक मांद पड़ी।
कितनी देर से वो नौकरी ढूंढ रही थी, मगर अब तक नाकाम रही थी। हसन के आने से पहले तक उसे यकीन था कि नौकरी उसी को मिलेगी, क्योंकि सामने बैठे लोग उसकी जहानत से मुतासर हो चुके थे। मगर हसन शायद उससे कल का बदला ले रहा था। मिस नूर बहुत काबिल हैं हसन, तजर्बे का क्या है? ये पढ़ाएंगी तो ही तजर्बा भी आएगा। ये इस पोस्ट के लिए बिल्कुल मौजू हैं। अब की बार जैन ने कहा, जो कि ख़ुद भी यहाँ फ़िज़िक्स का टीचर था और हसन का अच्छा दोस्त भी, जबकि उसके साथ मिस राहत बैठी थी जो इंग्लिश की टीचर थी और उम्र में हसन और जैन दोनों से बड़ी और शादीशुदा थी। जैन बिल्कुल ठीक कह रहा है हसन, मिस नूर को एक मौका तो देना चाहिए। मिस राहत ने एक मुस्कुराती नज़र नूर पर डालकर कहा, जो अब हसन को खा जाने वाली नज़रों से घूर रही थी, जो उसको नौकरी ना देने के कई बहाने बना रहा था। लेकिन आप बच्चों के लिए एक बच्ची रख लेंगे तो वो कैसे संजीदगी से पढ़ेंगे? वो तो इनको संजीदगी से ही नहीं लेंगे। हसन का इशारा उसके सरापे की तरफ था। उसकी बात सुनकर वो शर्म गुस्से से सुर्ख पड़ी थी। बस ना चल रहा था कि उसका सर फाड़ दे। इसकी फिक्र आप मत करें सर, आपको रिजल्ट चाहिए तो वो मैं आपको दूंगी। जब भी आपको लगे कि इस बच्ची से बच्चे नहीं संभल रहे, आप
नई टीचर रख सकते हैं।
बज़ाहिर संजीदगी से कहा था, मगर उसका दिल सुलग रहा था। उसके जवाब पर हसन ने चौंक कर उसे देखा और फिर जैन को, जो उसे इशारे कर रहा था कि वो एक अच्छी टीचर है। ठीक है, मगर पहले मैं आपका डेमो लूँगा, हसन ने कहा तो वो उठ खड़ी हुई। ओके चलें, नूरे ने कहा तो वो जैन और राहत को बताता कॉन्फ्रेंस हॉल से बाहर निकल गया। उसे लेकर वो सेकेंड ईयर की क्लास में आया था। ये को एजुकेशन सिस्टम कॉलेज था, मगर बॉयज़ और गर्ल्स कैंपस अलग अलग थे। वो उसे लिए गर्ल्स कैंपस आया था। उसे लिए क्लास में दाखिल हुआ तो सब गर्ल्स ने उठकर सलाम किया। उन्हें बैठने का इशारा करते वो खुद भी पीछे जाकर बैठ गया था। उसे एक नज़र देखकर नूरे ने क्लास से आज का उनका टॉपिक पूछा था,
था जो कि एक गज़ल का था। नूरे ने संजीदगी से
उनको गज़ल पढ़ानी शुरू की थी। मुश्किल अल्फाज के मायने तशरीह करवाते वो इतनी मगन हुई थी कि भूल ही गई थी कि हसन भी यहाँ बैठा है। बच्चों को पढ़ाने के दौरान उसने एक भी निगाह गलत हसन पर नहीं डाली थी। उसकी आवाज़ काफ़ी ऊंची थी कि हसन को पीछे तक भी बिल्कुल वाज़ेह सुनाई दे रही थी। ऊपर से उसका पुरएतमाद अंदाज़ उसको मुनफरिद बना रहा था। हसन की निगाहें उसी पर जमी थीं जो वाइट बोर्ड पर सियाह मार्कर से तहरीरें लिख रही थी। कल की निस्बत आज वो हिजाब में थी और बहुत डिसेंट लग रही थी। Lecture is over, any question? Lecture ख़त्म हुआ, कोई सवाल? नूरे ने मार्कर डाइस टेबल पर रखकर पूछा तो सब लड़कियों के सर नफ़ी में हिले। उनके चेहरों से लग रहा था कि उन्हें अपनी ये छोटी मगर बहुत अच्छी टीचर पसंद आई थी।
एनी क्वेश्चन सर? अब की बार नूरे ने हसन से पूछा था, जो बिल्कुल हरकत नहीं कर रहा था। उसकी आवाज़ पर चौंक कर होश में आता बेसाख्ता सर नफ़ी में हिला गया। वो उसकी काबिलियत का कायल हुआ था, मगर इस बात का इकरार मुंह से करना अना के ख़िलाफ़ था। तभी खामोशी से अपनी जगह से उठा। नहीं मिस, कैसी लगी गर्ल्स? हसन ने डाइस के सामने खड़े होकर क्लास से पूछा तो नूरे ने सबको मुस्कुराती निगाहों से देखा। बहुत अच्छी, सबकी बैक वक्त आवाज़ गूंजती गूंज बैक वक्त गूंजती आवाज़ नूरे के होठों पर भी मुस्कुराहट के फूल खिला गई थी। उसे हौसला हुआ था कि हसन अब ये बहाना नहीं कर पाएगा कि बच्चों को उसकी समझ नहीं आई। वेल, ये तो बहुत अच्छी बात है, फिर कल से आपको मिस नूर ही पढ़ाएंगी, हसन ने संजीदगी से कहा तो नूरे ने एक, एक मुतमईन सांस हवा के सुपुर्द की। ओके सर, सब गर्ल्स की पुरजोश आवाज़ क्लास में गूंजी तो वो खुदा हाफिज़ कहता उसे लिए क्लास से बाहर आया। आप कल से ज्वाइन कर सकती हैं, लेकिन इससे पहले आपको छः माह का कॉन्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। आपकी कारकर्दगी बेहतर रही तो कॉन्ट्रैक्ट को रिन्यू किया जाएगा, जिसके बाद मुद्दत बढ़ जाएगी। आप यहाँ बैठे, मैं कुछ देर में आता हूँ। वो उसे साथ लिए अपनी केबिन तक आया और फिर उसे बैठने का कहकर खुद केबिन से निकल गया। नूरे ने सुकून से बैठकर इर्द गिर्द का जायज़ा लिया। ये एक छोटा सा केबिन था जिसमें एक टेबल
और उसके पीछे चेयर मौजूद थी। टेबल के ऊपर लैपटॉप, दो तीन किताबें
और कुछ फाइल्स पड़ी थीं। एक तरफ कलमदान रखा था जिसमें पाँच छः पेन और पेंसिलें मौजूद थीं। एक तरफ छोटी टेबल पर कंप्यूटर और प्रिंटर पड़ा हुआ था जिसके ऊपर भी कई पेपर्स मौजूद थे। तकरीबन दस मिनट बाद वो एक फ़ाइल लाकर उसके सामने रख चुका था। उसने खामोशी से वो फ़ाइल उठाकर पढ़ना शुरू की थी जिसमें मुआहिदे की मुद्दत और उसूल व ज़वाबित लिखे हुए थे। दस मिनट में वो मुआहिदा पढ़कर उसने साइन कर दिए थे। उसकी महाना तनख्वाह पच्चीस हज़ार लगी थी, जिस पर वो मुतमईन थी कि कुछ ना कुछ होने से कुछ होना बेहतर है। वैसे भी वो दो लोग थे, उनके लिए इतने पैसे भी काफ़ी थे। मैं जाऊं? तीखे लहजे में पूछती वो सर बोलने से इज्तनाब कर गई थी। जी बिल्कुल, मुझे वैसे भी आपका अचार नहीं डालना मिस नूर, दांत कचकचा कर कहता वो उसे बाहर जाने का इशारा कर गया था। गुस्से से उसे घूर कर वो बाहर निकल गई, जबकि वो दरवाजे को देख कर रह गया। उन दोनों ने एक दूसरे से कभी आमना सामना ना होने की दुआ की थी, मगर दोनों की ही दुआएं कबूल ना हुई थीं। जाने अब किस्मत में क्या लिखा था। ज़िंदगी यूं ही रवां दवां थी। नईमा बेगम हसन के लिए रिश्ता ढूंढने की कोशिश में महव थीं, जबकि हसन उनको उनके हाल पर छोड़े कॉलेज से अकेडमी और अकेडमी से घर का होकर रह गया था। उसने हामी भर दी थी तो वो अब नईमा बेगम को ना करके परेशान नहीं करना चाहता था।
आज भी वो अपने वक्त पर तैयार होकर कॉलेज आ गया था। पै दर पे तीन पीरियड लेकर वो अपने कैबिन में आकर बैठा था। पिछले एक हफ्ते से नूर कॉलेज आ रही थी और अच्छे से बच्चों को पढ़ा रही थी। वाइस चांसलर बजाते खुद जाकर बच्चों से तफ्तीश कराए थे, आया नई टीचर के साथ उनको कोई मसला तो नहीं, मगर उनकी तरफ से नूर के बारे में मुस्बत जवाब ही मिला था। हसन से उसका आमना सामना होता रहता था, मगर दोनों एक दूसरे के पास से अजनबियों की तरह गुजर जाते थे कि एक दूसरे को देख कर ही उनके माथों पर बल पड़ने लगते थे। हसन ने किताब खोलकर अपना अगला लेक्चर देखना शुरू किया था। लेक्चर रिव्यू करने में उस मसरूफ़ वो बेल की आवाज़ पर चौंका था। किताब लेकर वो अपनी क्लास लेने की जानिब बढ़ा। वो क्लास के बाहर पहुंचा तो देखा नूर अभी तक पढ़ा रही थी। नूर ने उसे देख लिया था, मगर अपनी स्पीड बढ़ाने की बजाय वो कम कर गई थी। हसन को बाहर खड़े पाँच मिनट गुजर गए थे, लेकिन नूर थी कि बाहर आने का नाम ही नहीं ले रही थी। मज़ीद पाँच मिनट गुजरे तो हसन के ज़ब्त का पैमाना लबरेज़ हुआ और वो अंदर दाखिल हुआ। उसे देखकर सब बच्चे अपनी सीट से उठ खड़े हुए और उसे सलाम किया। हसन उन्हें बैठने का इशारा करके नूर की जानिब मुतवज्जह हुआ, जो सर पर सियाह रंग का हिजाब ओढ़े सियाही रंग का लिबास पहने हुए थी। गोल फ्रेम के पीछे छुपी गोल बड़ी सियाह आंखें हसन पर जमी थीं। सियाह लिबास में उसकी गंदमी रंगत दमकने लगी थी। मिस नूर, पीरियड की बेल होते ही अगला पीरियड शुरू हो जाता है और बेल दस मिनट पहले हो चुकी है। इसका मतलब है कि आप मेरे दस मिनट ज़ाया कर चुकी हैं। हसन ने ठंडे ठार लहजे में कहा तो नूरे ने आंखें पटपटाईं। ओह, मैं माज़रत चाहती हूँ सर, पढ़ाते हुए पता नहीं चला, नूरे ने मासूमियत से पुर लहजे में कहा, मगर उसकी आंखों से छलकती शरारत हसन को महसूस हो गई थी। आपकी माजरत मेरे दस मिनट वापस नहीं कर सकती, इसलिए कल आप दस मिनट पहले क्लास से जाएंगी, हसन ने कहा तो वो खामोशी से सर हिला गई। मगर सर, हमें मैम नूर से पढ़ने का ज़्यादा मज़ा आता है, एक बच्ची ने बहादुरी से कहा तो हसन ने दांत पीसे, जबकि नूरे ने मुस्कुराहट दबाई। तो बच्चे, ये तो आपको नूर मैम को उस वक्त पर बताना चाहिए था ना, ताकि वो मेरे दस मिनट ज़ाया ना करती, हसन ने सपाट लहजे में कहा। सर, वो सिर्फ दस मिनट थे, जबकि मज़ीद दस मिनट आप इस बहस में ज़ाया कर चुके हैं, एक और बच्ची ने कहा तो वो गहरा सांस भर कर नूर की तरफ मुड़ा। आप लेक्चर लें सर, मैं चलती हूँ, नूरे ने कहकर कदम बाहर की जानिब बढ़ाए, जबकि वो जलता कुर्ता लेक्चर लेने लगा। लेक्चर लेकर वो रूम से निकला और स्टाफ रूम की जानिब बढ़ा। मेल स्टाफ रूम के लिए अलग अलग केबिन बनाए गए थे, जबकि फीमेल स्टाफ के लिए एक मुश्तरका रूम था। वो स्टाफ रूम में दाखिल हुआ तो सामने ही नूर बैठी किताब पढ़ रही थी। मसला क्या है तुम्हारे साथ? हसन ने गुस्से से इस्तफसार किया। ये किस लहजे में बात कर रहे हैं आप? नूरे ने नागवारी से कहा।
उसी लहजे में जिसकी ज़रूरत है। तुमने जानबूझकर लेट क्लास छोड़ी क्यों? हसन ने सर्द लहजे में बाजपुर्स की। मैं पढ़ा रही थी, नूरे ने मजबूती से कहा। हालाँकि सच वही था जो हसन कह रहा था। झूठ मत बोलो नूर, हसन ने तंबी की तो वो सर झटक गई। आपको बस आप ही सच्चे लगते हैं, बाकी सब झूठे। और ये क्या तुम तुम लगा रखी है आपने? तमीज़ से मुखातिब हो मुझसे, जैसे मैं आपको तमीज़ से मुखातिब करती हूँ, चाहे मजबूरी में ही सही। नूरे ने सर झटक कर जताया तो वो हंसा। मैं बड़ा हूँ तुमसे, अब एक बच्ची को क्या आप जनाब से मुखातिब करना? हसन ने इस्तेहज़ाई अंदाज में कहकर उसका सुर्ख पड़ता चेहरा देखा। आइंदा मुझसे पंगा मत लेना, वरना मुझसे बुरा कोई नहीं होगा, हसन ने वार्न किया और बाहर की जानिब बढ़ गया। वो नाक चढ़ाकर उसकी पुश्त देखने लगी। आपसे बुरा कोई है भी नहीं, सर झटक कर कहती वो किताब पढ़ने में मगन हो गई। दोनों ही एक दूसरे से बेजार नजर आते थे। जाने जिंदगी उनके लिए सोचे बैठी थी जो किस्मत उन्हें एक दूसरे के सामने ले आई थी। वो घर में दाखिल हुई तो किचन से खाने की खुशबू आ रही थी। वो बैग और चादर तख्त पर रखती तेज़ी से किचन की जानिब बढ़ी। ज़ोहरा बेगम बिरयानी बना रही थी। बिरयानी की खुशबू सूंघते नूरे की भूख चमक उठी थी। उसे बिरयानी बहुत पसंद थी और ये बात ज़ोहरा बेगम अच्छे से जानती थी। आज कुछ ख़ास है क्या? बगैर मेरी फरमाइश किए ही बिरयानी बना दिया बनाई जा रही है। उसने किचन में रखी कुर्सी पर बैठते हैरानी का मुजाहरा किया। हाँ हाँ क्यों नहीं, आज मैं बहुत खुश हूँ, ज़ोहरा बेगम ने मुस्कुराते हुए कहा तो वो मज़ीद हैरान हुई। क्यों, क्या लॉटरी लग गई है? उसने सरगोशी में पूछा तो वो उसकी तरफ पलटी। बताती हूँ, पहले ज़रा हाथ मुँह धो कर आओ, तब तक मैं बिरयानी प्लेटों में डालकर लाती हूँ, ज़ोहरा बेगम ने कहा तो वो खफगी से उठ खड़ी हुई। तू जानती है ना अम्मा, जब तक पूरी बात ना पता चले तब तक तजस्सुस से मेरे पेट में पकड़ धकड़ चलती रहती है, नूरे ने मुंह बनाते कहा। तू फिक्र ना कर, मैं तुझे बाद में फक्की दे दूंगी, सारी पकड़ धकड़ ख़त्म हो जाएगी, उन्होंने बेनियाजी से कहा तो वो पाँव पटकती कमरे में चली गई। उसके आने तक ज़ोहरा बेगम अपने और उसके लिए बिरयानी प्लेटों में निकाल कर बाहर ले आई। बरामदे में पंखे के नीचे बैठकर वो सुस्ताने लगी, जबकि नूरे पानी ले आई। अब बता क्या बात है? नूरे ने बैठते ही पूछा तो वो उसे घूर कर रह गई। पहले खाना खा लो, खाने के दौरान बोलते नहीं। वो टोक कर खुद भी खाना खाने लगी तो चारों नाचार बिरयानी से इंसाफ करने लगी।
खाने से फारिग होकर वो बर्तन किचन में रखाई और आकर फिर ज़ोहरा बेगम के सर हुई कि उसे बताएं खुशी की वजह। अब बता भी चुको ना अम्मा, वो उनकी हनूज़ चुप्पी से उकता कर बोली थी।
देख नूरे, तू मेरी एक ही बेटी है। बड़ी मुश्किल से तने तन्हा तुझे पाल पोस कर बड़ा किया है। हर मुमकिन कोशिश की है कि तेरी अच्छी तरबियत कर सकूँ, ताकि तू कभी किसी गलत राह पर ना चल पड़े। और अल्लाह का शुक्र है कि इस कोशिश में कामयाब भी हुई हूँ। बग़ैर बाप के या तो बच्चे बिगड़ जाते हैं या संवर जाते हैं। और मुझे फ़ख्र है तुझ पर कि तू गुमराह नहीं हुई। तूने मेरी तरबियत पे कभी हर्फ भी नहीं आने दिया। तेरे बाबा हमें तब छोड़कर चले गए जब तू महज दस साल की थी। और मुझे खुदा से कोई शिकवा भी नहीं कि ये ये ज़िंदगी तो खुदा की अमानत है। मेरी ज़िंदगी का भी
कोई भरोसा नहीं।
जाने कब मौत आ जाए। ज़ोहरा बेगम ने तमहीद बांधी थी और नदीम अहमद के ज़िक्र पर उनकी आँखें नम हुई थीं। तू आज इतनी सेंटी क्यों हो रही है अम्मा? कुछ हुआ है क्या? नूरे ने फ़िक्रमंदी से पूछा था। सेंटी नहीं हो रही, बस तुझे हकीकत से आगाह कर रही हूँ। मेरी ज़िंदगी का कोई भरोसा नहीं नूरे, और मेरे बात तो कोई है भी नहीं जिसके सहारे तुझे छोड़कर सुकून से मर सकूँ। मैं चाहती हूँ कि अपनी ज़िंदगी में ही तुम्हारे लिए कोई फ़ैसला कर जाऊँ, ताकि सुकून से आखिरी साँसें ले सकूँ।
ज़ोहरा बेगम ने कहा तो नूरे बेइख्तियार उनके गले लगी। उनके मुँह से बार बार मौत के बारे
उसका दिल खौफ से भरने लगा था। एक यही तो वाहिद रिश्ता था उसके पास। अगर ये भी छिन जाता तो वो क्या करती? तू ऐसा क्यों बोल रही है अम्मा? और कैसा फैसला करना है मेरे बारे में? नूरे ने भीगे लहजे में पूछा तो ज़ोहरा बेगम ने उसकी पेशानी चूमते उसे अपने सामने किया। मैं चाहती हूँ कि तेरी शादी कर दूँ। ज़ोहरा बेगम ने कहा तो वो खफगी से उन्हें देखती पीछे हुई। मुझे उस गेंडे नुमा हमाद से शादी नहीं करनी अम्मा, कल भी कहा था मैंने, वो एहतजाजी लहजे में बोली। तो मैं कब अपनी राज दुलारी की शादी उससे करवा रही हूँ? ज़ोहरा बेगम ने उसके बाल संवारे तो वो ऐनक के पीछे छुपी आंखों में हैरानी भर कर उन्हें देखने लगी। तो फिर किससे? उसने अपनी हैरत को लफ्ज़ों का पैराहन पहनाया था। आज ही रिश्ते वाली का फ़ोन आया था, जिससे मैंने तुम्हारे रिश्ते की बात कर रखी थी। बहुत अच्छे लोग हैं, घर भी अच्छा है, लड़के का नाम फ़ाइक है, पढ़ा लिखा और बहुत काबिल है। एक वो खुशी से उसे सारी तफसील बता रही थी कि वो उनकी बात काट गई। तेरी पसंद भी मुझे पूरा यकीन है अम्मा, तो जिससे जब कहेगी शादी कर लूँगी, मगर इतनी जल्दी क्या है? नूरे ने उनकी बात काट कर बेचारगी से कहा था।
मैंने तुझे वजह बता दी है नूरे। मैं तुझे अपनी ज़िंदगी में महफूज हाथों में सौंपना चाहती हूँ और छानबीन भी कर चुकी हूँ। वो बहुत अच्छे लोग हैं और मैं इतना अच्छा रिश्ता हाथों से नहीं जाने देना चाहती, ज़ोहरा बेगम ने संजीदगी से कहा। ठीक है, जैसे तू चाहेगी वैसे ही होगा, मगर मेरे बाद तेरा क्या होगा? तू घर जमाई रख लेना। नूरे ने परेशानी से मशवरा दिया तो वो उसके कंधे पर धप लगा गई। तू मुझे फ्री के मशवरे ना दे, ना मेरी फ़िक्र कर। इतनी बूढ़ी नहीं हुई कि अपने ही घर में तो काम ना कर सकूँ। तू बस अपनी ज़िंदगी पर ध्यान दे। उन्होंने संजीदगी से कहा तो वो सर हिलाती कमरे की जानिब बढ़ गई। वो उसकी फ़िक्र अच्छे से समझ रही थी। वो बूढ़ी हो रही थी, ऐसे में एक वही तो उसका सहारा थी। वो भी चली जाती तो उसके पीछे उनका क्या बनता। मगर वो अपनी वजह से उसे हमेशा के लिए घर पर नहीं बिठा सकती थी, ना ही किसी को घर जमाई बनाकर उसकी इज़्ज़त नफ्स मजरूह करना चाहती थी। नूरे अभी उदास थी, मगर वक्त के साथ संभल जाती और उनकी ज़िंदगी तो नूरे का फ़र्ज़ अदा करके ही पुरसकून हो जानी थी। फिर देखते देखते वो लोग आकर नूरे को पसंद करके जा चुके थे। उन्होंने ना ही उसके दुबले पतले सरापे को तंजिया निगाहों से देखा था, ना ही नज़र के चश्मे को। नूरे ने ज़ोहरा बेगम की ख्वाहिश के सामने खामोशी इख्तियार कर ली थी। उसकी माँ खुश थी तो वो भी खुश थी। जिस दिन वो लोग मंगनी की अंगूठी पहना कर गए, उस दिन इतवार था और वो कॉलेज नहीं गई थी। उसने लड़के के मुतालिक नहीं पूछा था, ना ही तस्वीर देखने की ख्वाहिश ज़ाहिर की थी। बज़ाहिर तो वो खुश थी, मगर दिल ही दिल में परेशान थी कि उसके बगैर तन्हा उसकी माँ कैसे रहेगी। ससुराल वाले जाने कैसे होते, वरना वो उन्हें साथ ले जाते। इस वक्त वो इन्हीं सोचों में गुम हाथ में कुछ टेस्ट पकड़े स्टाफ रूम में जा रही थी, जब बेध्यानी में सामने से आते हसन से टकरा गई। उसे गिरने से बचाने की बजाय वो खड़ा होता तीखे चतुनों से उसे घूरने लगा था, जो लड़खड़ा कर पीछे को होती अब अपना माथा सहला रही थी। चश्मा टेढ़ा मेढ़ा होता आधा ऊपर और आधा नीचे झूल रहा था। उसकी शक्ल को देखता वो सर पीछे फेंक कर हंसा था। वो लगी इतनी मज़ाका खेज रही थी कि वो अपनी हंसी नहीं रोक पाया था। उसे यूं हंसते देखकर नूरे ने गुस्से से उसे घूरते अपना चश्मा दुरुस्त किया। जो दूसरों का मजाक बनाता है उनका खुद का ही मजाक बन जाता है। गुस्से से कहकर उसने नीचे से अपने टेस्ट उठाने शुरू किए थे। इंसान को अल्लाह ने आंखें दी हों और उन आंखों पर एक्स्ट्रा लेंस भी, तो इंसान को ध्यान से देखकर चलना चाहिए ना। हसन ने उसकी आंखों और चश्मे पर तंज किया। मेरे पास आंखों के साथ एक्स्ट्रा लेंस हैं जिनका मैं इस्तेमाल नहीं कर सकी, मगर आपके पास तो ये माइक्रोस्कोपिक बटन है ना, फिर आपको क्यों ये पाँच फुट की लड़की नज़र नहीं आई? अब की बार उसका लहजा चुभता हुआ था।
अगर तुम अपनी आंखों का इस्तेमाल करती तो देख लेती कि मैं मलका आलिया को रास्ता देने की खातिर दाईं तरफ हुआ था, मगर मलका आलिया को तो टकराना ही था, तभी वो भी उसी वक्त दाएं तरफ हो गई। हसन ने मुंह के जाविये बिगाड़ कर कहा तो वो उसकी शक्ल देख कर रह गई, जो एक मैच्योर मर्द होकर भी बच्चों जैसी हरकतें करता था। आप बहुत बदतमीज़ हैं। उसकी तरफ बाएं हाथ की उंगली उठाए वो बोली तो हसन की नज़र उसकी मंगनी की अंगूठी पर पड़ी। जानता हूँ कि आपकी अंगूठी बहुत प्यारी है, फिर दिखाने की क्या ज़रूरत है? हसन ने एक बार फिर तंज किया तो तेज़ी से हाथ पीछे कर गई। मुझे अपना हाथ छुपा कर रखना चाहिए, कहीं लोगों की नज़र ना लग जाए मेरी मंगनी की अंगूठी को। हाथ को चादर के नीचे कहकर वो ये जा वो जा। जाने किसके नसीब फूटे हैं जो ऐसी पटाखा लड़ाका और ऐसे शादी करने जा रहा है। उसे शादी करने वाले की बदनसीबी पर आह भरता वो सर झटक कर आगे बढ़ गया। घर में शादी की तैयारियां जारी थीं। नईमा बेगम का बस ना चलता था कि वह हसन की दुल्हन के लिए एक से बढ़कर एक ख़रीदारी करती। कभी वो हसन के आने के बाद उसके साथ बाज़ार चली जाती तो कभी अपनी हमसाई जुलेखा के साथ। उन्हें सिर्फ हसन और उसकी होने वाली बीवी सहर के लिए ही शॉपिंग करनी थी। बाकी निकाह का सारा इंतज़ाम तो हसन ने ही करना था। निकाह का फ़ैसला भी नईमा बेगम का ही था। ज़्यादा रिश्तेदारों का मामला तो था नहीं। तभी नईमा बेगम ने सादगी से निकाह करने का सोचा था। उन्होंने सहर के घर वालों से जहेज़ लेने से भी इनकार कर दिया था और यकीन दहानी भी करवाई थी कि जहेज़ नहीं भी देंगे तो भी उनकी बेटी उनके घर खुश रहेगी। हसन उनको खुश देखकर मुतमईन था। उन्होंने हसन से उसकी रजामंदी ले ली थी, मगर वो अभी तक अपनी दुल्हन की तस्वीर नहीं देख पाया था। वजह मसरूफियत में तस्वीर को भूल जाना था। कॉलेज में उसकी और नूरे की नोक-झोंक यूं ही जारी थी, जिसमें दोनों ही एक दूसरे को बातें सुनाने का मौका हाथ से जाने ना देते थे। नूरे की मिस राहत से अच्छी दोस्ती हो गई थी। नूरे उन्हें अपनी मंगनी की बाबत बता चुकी थी। आज भी हसन के पीरियड के पाँच मिनट वो ज़ाया कर चुकी थी, मगर उसे कुछ कहने का मौका दिए बगैर वो क्लासरूम से निकल आई थी। स्टाफ रूम में आकर बैठी तो जल्द ही मिस राहत भी वहाँ आन मौजूद हुई। तुम हसन को क्यों छेड़ती हो नूरे? मिस राहत ने खफगी से कहा तो वो आंखें घुमा गई। मैं कोई गुंडी थोड़ी हूँ जो उन्हें छेड़ती फिरूं। नूरे ने शरारत से कहा तो वो ना चाहते हुए भी हंस दी। बाज आ जाओ नूरे, वो अगर बाज पुर्स करने पर आया ना तो तुम्हारी बोलती फिर अच्छे से बंद होगी। मिस राहत ने वार्निंग दी तो वो सर झटक गई।
हूँ, बड़ा आया बासपुर्स करने वाला। नूरी की बड़बड़ाहट उन्हें वाज़ेह सुनाई दी थी, मगर वो नज़रअंदाज कर गई। तुम मुझसे इतना चिढ़ती क्यों हो? ये बात मुझे आज तक समझ नहीं आई। मिस राहत ने सवालिया नज़रों से उसे देखा। आपको याद नहीं, इंटरव्यू वाले दिन उन्होंने मुझे बच्ची कहा था, और यही नहीं बल्कि मुझे तजर्बा ना होने की वजह से नौकरी देने से भी इनकार किया था। नूरे ने बताया तो वो हैरत से उसे देखने लगी। बस इतनी सी बात? उन्होंने अचंभे से पूछा था। ये इतनी बड़ी बात भी ना थी कि वो यूं बार बार हसन को सताती। हसन तो बस अपना फ़र्ज़ निभा रहा था, इस कॉलेज की डिमांड के मुताबिक टीचर रखकर। ये इतनी सी बात नहीं है ना। इससे पहले वो नाक चढ़ा कर कहती, वो अब उन्हें अपनी और हसन की पहली मुलाकात के बाबत बताने लगी थी। उसने बात मुकम्मल करके मिस राहत को देखा जो बेतहाशा हंस रही थी। आप हंस रही हैं? उसने मुंह बसोर कर कहा तो वह हंसी जब्त करने की कोशिश करने लगी। गलती तुम्हारी है, अगर तुम उस पर इल्ज़ाम लगाने से पहले पूछ लेती तो शायद आज उसकी जानी दुश्मन ना बनी होती। मिस राहत ने कहा तो वो गहरा सांस भर गई। मैं डर गई थी, मगर मेरी इतनी भी गलती नहीं थी। उसने धीमे से एतराफ़ किया, मगर साथ ही अपनी गलती से इनकारी हुई। सोचो अगर तुम दोनों की शादी हो जाए तो? मिस राहत ने मज़े से कहा। अल्लाह ना करे, वैसे भी मेरी मंगनी हो चुकी है। वो तेज़ी से उनकी बात काट कर जताते हुए बोली थी। मंगनी तो हसन की भी हो चुकी है। खैर, मैं चाहती हूँ कि तुम जब तक यहाँ हो अच्छे से रहो। हसन मर्द है, अगर अना में आ गया तो जाने क्या कर बैठे। मिस राहत ने नरमी से उसे समझाया। तो मैं डरती थोड़ी हूँ उससे, वो बुरा मुंह बनाकर बोली। मैं कब कह रही हूँ कि तुम डरती हो, मैं तो बस ये कह रही हूँ कि उसे नज़रअंदाज कर दो और बस अपने काम से काम रखो। अगर यूं ही सताती रहोगी तो गुस्से में आकर कुछ गलत ना कर दे तुम्हारे साथ। खैर, तुम समझदार हो, अच्छे से समझती हो सब कुछ। वो हलावत से उससे समझा कर उठी और किताब हाथ में लेती बाहर निकल गई। उनकी बातों को समझती नूरे ने सोच लिया था कि वो बस अपने काम से काम रखेगी। करते करते वो दिन भी आ गया था जिस दिन नूरे के नाम से उसके बाप नदीम अहमद का नाम हटकर उसके शौहर फ़ाइक का नाम जुड़ना था। निकाह का इंतज़ाम घर में ही किया गया था। निकाह में उसकी फुप्पो खालिदा और हम्माद भी आए थे। कोई और लंबी चौड़ी रिश्तेदारी थी नहीं, तभी ज़ोहरा बेगम ने निकाह में अपने हमसायों को भी दावत दी थी। ज़ोहरा ज़ोहरा बेगम के साथ ज़ुलेखा सारे इंतज़ामात करवा रही थी।
मेहमानों के लिए खाने का इंतज़ाम बाहर से ही किया गया था। हाँ, कुछ चीज़ें ज़ोहरा बेगम ने घर में ही बना ली थीं। निकाह शाम में रखा गया था। चार बजे ही ब्यूटिशियन ने नूरी को तैयार करना शुरू कर दिया था। निकाह का जोड़ा और बाकी इस्तेमाल की सारी चीज़ें उसके ससुराल वालों की तरफ से आई थीं और हर चीज़ एक से बढ़कर एक थी। नूरे तैयार हो रही थी। उसने फ़ाइक को देखा नहीं था और अब जब उससे मिलने का वक्त करीब आ रहा था तो धड़कनें शोर सा मचा रही थीं। वो बहुत नर्वस थी। वो कॉलेज से अपने निकाह की वजह से एक हफ्ते की छुट्टियां ले चुकी थी। उसने मिस राहत के साथ बाकी टीचर्स को भी निकाह में शिरकत की दावत दी थी, मगर सब ने सहूलत से इनकार कर दिया था। हाँ, मिस राहत ने यकीन दिलाया था कि वो ज़रूर आएंगी। मिस राहत के समझाने के बाद उसने कभी हसन से पंगा लेने या उसे सताने की कोशिश ना की थी, जिस पर हसन भी सुकून में आया था। शाम छः बजे बारात आई थी, जिसमें चंद लोग ही शामिल थे। फ़ाइक के घर वाले, उसके चंद एक रिश्तेदार और एक दोस्त। ज़ोहरा बेगम और ज़ुलेखा ने मिलकर उनकी खातिर तवाज़ की थी। खालिदा फ़ाइक बेगम खालिदा बेगम तो फ़ाइक को देखकर नूरे की किस्मत पर दंग ही रह गई थी। वो बहुत वजी था और कुछ बुर्दबार सा भी कि देखने वालों को पहली नज़र में ही अपना असीर कर लेता था। ज़ोहरा बेगम से इतनी अपनाइयत से मिला कि उन्हें ऐसा लगा जैसे वो उनका ही बेटा हो। खालिदा बेगम जो तब से बार बार उन्हें ताना दे रही थीं कि उन्होंने उनके बेटे को धुतकार कर अच्छा नहीं किया और उनके बेटे से अच्छा रिश्ता नूरे को नहीं मिलेगा, फ़ाइक को देखकर उनका मुंह बंद हो गया। हम्माद भी फ़ाइक की शख्सियत से मुतासिर होता अपना सा मुँह लेकर रह गया था। ब्यूटिशियन ने नूरे के तैयार होने की इतला दी तो उसे बाहर लाया गया। वो घूंघट में थी, तभी अपने दुल्हे को देखने से महरूम रह गई थी। कुछ ही देर में सब घर वालों और रिश्तेदारों की मौजूदगी से वो मिसेस फ़ाइक बन गई थी। ज़ोहरा बेगम बार बार आबदीदा हो रही थी। इकलौती बेटी थी, वो भी आज रुखसत हो रही थी, मगर वो खुश थी कि अहसन तरीके से उसे रुखसत कर दिया। निकाह के बाद सब मेहमान खाने की तरफ मुतवज्जा हो गए, जबकि ज़ोहरा बेगम नूरे के पास बैठी उसे आने वाली ज़िंदगी की ऊंच नीच
समझाती रहीं। उसे ससुराल वालों के साथ हुस्न सुलूक से पेश आने।
की तलकीन करती रहीं ताकि वो कभी उससे बदज़न ना हो। उन्हें फ़ाइक को देखकर यकीन था कि वो उनकी बेटी को खुश रखेगा। ज़ोहरा बेगम ने नूरे को खाना खिलाने की कोशिश की थी, मगर उसने खाने से इनकार कर दिया था। उसका दिल घबरा रहा था। ऐसे में भूख बिल्कुल मर चुकी थी। खाना खाने के कुछ ही देर बाद रुखसती का शोर उठा था। रुखसती के वक्त नूरे अपनी माँ के गले लगकर बेतहाशा रोई थी। आंसू थे कि थमने का नाम ही नहीं ले रहे थे। साथ खड़ा फ़ाइक उसकी हालत को समझ रहा था, मगर सबके सामने उसे चुप भी नहीं करवा सकता था। बेशक वो बीवी थी, मगर इतना बेबाक वो हरगिज़ नहीं था। मिस राहत ने उसे चुप करवाया था और फिर उसके गले लगी थी।
आज तुम्हारी शादी में आकर मुझे ज़बरदस्त सरप्राइज़ मिला है और अगर मैं गलत नहीं हूँ तो तुम्हें भी सरप्राइज़ कम शौक ज़्यादा लगने वाला है। मिस राहत की मायने खेज़ बात उसे समझ नहीं आई थी। इससे पहले कि वो उनसे उनकी बात का मतलब पूछती, वो उससे अलग हो चुकी थी। सबसे मिलने के बाद वो फ़ाइक के संग रुखसत हुई थी। आधे घंटे के सफ़र के बाद उनकी गाड़ी एक घर के सामने रुकी थी। उसकी सास उसे घर के अंदर ले गई थी। कुछ रस्मों के बाद उसे कमरे में पहुंचा दिया गया था। उसे कमरे में बिठाकर वो बाहर निकल गई थी, जबकि फ़ाइक अपने किसी दोस्त के साथ बैठा था। हसन नूरे की शरारत पर अब सुकून में आ गया था। जितना वो उसकी हरकतों से चिढ़ता था, उसका बस चलता तो उसे तीर की तरह सीधा करके रख देता, मगर सच शुक्र कि वो बाज आ गई थी। उसके निकाह के दिन करीब आते जा रहे थे और वो निकाह की तैयारियों में मसरूफ़ होता गया था। उसने सारे स्टाफ को मिठाई भी खिलाई थी और अपने निकाह में शिरकत की दावत भी दी थी। जैन ने तो आने की हामी भर ली थी। आज उसका निकाह था और सारे मामलात खुश उसलूबी से तय पा गए थे। निकाह उसके ससुराल में हुआ था। उन्होंने काफ़ी अच्छा इंतज़ाम किया था। निकाह होते ही सहर की माँ ने उसे सहर का ख्याल रखने और उसकी गलतियों से दरगुजर करने की इल्तजा की थी। उसके साथ साथ नईमा बेगम ने भी उन्हें यकीन दिलाया था कि सहर को उनके घर में कोई परेशानी ना होगी। बिलाखिर वो सारे रस्म रिवाज के साथ सहर को अपने संग रुखसत करवा लाया था। इस वक्त सहर ऊपरी मंजिल पर उसके कमरे में उसका इंतज़ार कर रही थी और वो बाहर हॉल में जैन के साथ बैठा हुआ था। वैसे तुझे पता है कि आज मिस नूर की भी शादी थी? जैन ने बातों बातों में बताया तो वो चौंका। अच्छा, मुझे नहीं पता था। वैसे मंगनी तो हो गई थी उसकी, हसन ने सादगी से कहा तो जैन मुस्कुराया। हाँ, और आज ही उसका भी निकाह हुआ है, जैन ने मुस्कुराते हुए बताया और बगौर हसन को देखा। वैसे मुझे तो उस इंसान पर तरस आता है जो उस टिड्डी का नसीब बना होगा। वो इतनी तेज़ है, जाने क्या बनेगा उस आदमी का। हसन ने नूरे के शौहर के साथ इजहार हमदर्दी किया तो वो बेइख्तियार कहका लगा गया। मुझे उसके शौहर के साथ साथ नूर से भी हमदर्दी है, जैन ने कहा तो हसन ने अचंभे से उसे देखा। उसके साथ क्यों? उसने हैरत से पूछा तो जैन उठ खड़ा हुआ। इस सवाल का जवाब तुझे जल्द ही मिल जाएगा। अब तू जा और जाकर भाभी को इंसार की कोफ से बचा, जैन ने मायने खेजी से कहते उसे उठने का इशारा किया। वैसे एक बात मुझे समझ नहीं आई, ये मिस राहत ने तो मेरे निकाह पर आने से इनकार कर दिया था ना, तो वो वहाँ कैसे? हसन ने उलझे हुए अंदाज में पूछा तो जैन एक बार फिर खिलखिलाकर हंसा। अब इसमें हंसने वाली कौन सी बात है? हसन के माथे पर बल पड़े तो जैन ने बमुश्किल अपनी हंसी जब्त की। कुछ नहीं, तो अपने कमरे में जा, वहीं तुझे सारे सवालों के जवाब मिल जाएंगे। और कहीं ऐसा ना हो कि तेरी ज़ौजा तुझे देर से आने पर कमरे से निकाल दे, जैन ने आंखें घुमाते शरारत से कहा।
अम्मी कहती हैं वो बहुत मासूम है। हसन ने बेसाख्ता कहा तो जैन ने शरारती मुस्कान लिए उसे देखा। ये बात कल पूछूंगा तुझसे, अभी तू जा। जैन आंखें घुमाकर कहता खुद बाहर निकल गया, जबकि हसन उलझता हुआ ऊपर की जानिब बढ़ा, मगर सामने से आती नईमा बेगम को देखकर रुका। सहर तुम्हारा इंतज़ार कर रही है हसन, और तुम्हारी बीवी है वो, तुम्हारी इज्जत और तुम्हारा लिबास। मैं नहीं चाहती कि मेरी बेटी की वजह से मेरी बहू को कभी भी कोई तकलीफ़ हो। तुम समझ रहे हो ना मेरी बात? नईमा बेगम ने उसे समझाया तो वो उनका हाथ थामता आंखों से लगा गया। बिल्कुल समझ गया, और आपका बेटा आपको शिकायत का कोई मौका नहीं देगा। हसन ने नरमी से कहा तो वो मुस्कुराकर उसे कमरे में जाने का इशारा करके नीचे की जानिब बढ़ गई। वो मुस्कुराता हुआ अपने कमरे की जानिब बढ़ा। एक गहरा बोझल सांस हवा के सुपर्द किया और धड़कते दिल के साथ अंदर दाखिल हुआ। अंदर का मंजर रिवायती ही था। सारा कमरा गुलाब और मोतियों के फूलों से सजा हुआ था और बेड के वस्त में उसकी शरीक हयात बैठी थी, जिसे उसने एक नज़र भी नहीं देखा था। वो धड़कता दिल लिए उसके सामने जा बैठा, जो घूंघट में छुपी उसकी आहट महसूस करके खुद में सिमटी थी। ये खालिसतन अरेंज मैरिज थी, मगर एक अनोखा सा एहसास हसन को अपनी रगुपै में उतरता महसूस हुआ था। अस्सलामुअलैकुम। हसन ने उसके करीब बैठकर सलाम किया था और फिर जो हुआ था वह हसन के वहमो गुमान में भी नहीं था। एक झटका खाकर वो बेड से उठता सामने बैठे वजूद को देख रहा था। आप, तुम, दोनों के मुंह से बयक वक्त मुतज़ाद अल्फाज निकले थे, लेकिन कैफियत एक जैसी थी। शौक, हैरानी, सदमा बयान कर पाना मुश्किल था कि वो दोनों किस एहसास में मुब्तला हुए थे। सुर्ख रंग के कामदार दुपट्टे और सुनहरे रंग के शरारे में मलबूस, ब्राइडल मेकअप किए, आंखों में कॉन्टैक्ट लेंस डाले, बालों को एक कंधे पर मुंतकिल किए वो उस नूर से बिल्कुल अलग थी जो उसने हमेशा देखी थी। वो नूर को सहर की जगह पर अपने सामने देखकर जितना हैरान होता कम था। सफ़ेद रंग की शलवार कमीज़, सियाह वेस्ट कोट में मलबूस, संजीदा चेहरा और मुकम्मल वजाहत का हामिल हसन इस वक्त नूरे के सामने खड़ा उससे गम सदमे में धकेल गया था। आप यहाँ क्या करें? नूरे ने बेड से उतर कर उसके सामने खड़ी होते सवाल किया था। उसके बोलने से उसकी नाक में मौजूद बड़ी और पतली सी नथली हरकत करती उसके होठों को छूने लगी थी, मगर मुकाबिल ने ज़रा भी तवज्जो न की थी। ये सवाल तो मुझे करना चाहिए, ये मेरा कमरा है, तुम यहाँ क्या कर रही हो? हसन ने दांत कचकचाते मेरा पर जोर देकर कहा।
ओ हेलो, ये मेरे शौहर फ़ाइक हसन का कमरा है और इस लिहाज से ये मेरा नूर सहर यानी मिसेस फ़ाइक हसन का कमरा है। नूरे ने मजबूत लहजे में कहा तो फ़ाइक ने गंग होकर उसे देखा। उसकी समातों में उसका नाम नूर सहर गूंज रहा था। ये सहर थी उसकी माँ की पसंद और उसकी माँ के बकौल बहुत मासूम लड़की। हसन को तो सदमा ही लग गया था, ये लड़ाका टाइप लड़की उसकी बीवी सहर थी। ये फ़ाइक हसन का कमरा है और मैं फ़ाइक हसन हूँ नूर सहर। हसन ने दांत पीसते हुए जताया तो नूरे चौंक कर उसे देखने लगी। ओह नहीं, पूरी बात समझ में आते ही नूरे के मुंह से बेसाख्ता निकला था। ओह हाँ, बुरा सा मुंह बनाकर कहता वो फूलों की लड़ियां हटाकर बेड पर बैठकर जूते उतारने
लगा था।
आप फ़ाइक नहीं हो सकते, नूरे ने घेरदार शरारा संभाल कर उसके सामने खड़े होते कहा। और मैं फ़ाइक क्यों नहीं हो सकता? उसने तीखे लहजे में नूरे को देखकर पूछा। अम्मी ने कहा था कि फ़ाइक बहुत अच्छे हैं, नूरे मिनमिनाई। तो क्या मैं बुरा हूँ? हसन ने हैरानी से पूछा। उसे अब मिस राहत की मायने खेज मुस्कुराहट और जैन की बातें याद आ रही थीं। वाकई यहाँ आकर उसे अपने सारे सवालों के जवाब मिल गए थे। उसे अफसोस हो रहा था कि उसने पहले अपनी होने वाली बीवी की तस्वीर क्यों नहीं देखी, लेकिन अगर उसने नहीं देखी थी तो नूरे ने तो उसकी तस्वीर देखी होगी, फिर वो कैसे राज़ी हो गई उससे शादी को? और अभी उसे देखकर नूरे ने जो रद्द-अमल दिया था उससे कहीं नहीं लग रहा था कि वो पहले से जानती थी कि हसन से ही उसकी शादी हो रही है। ये भी कोई पूछने वाली बात है? नूरे के बरजस्ता जवाब पर चौंक कर होश में आता वो उसे घूरने लगा जो उसके मुंह पर उसे बुरा कह गई थी। मुझे एक बात समझ नहीं आ रही मिस नूर, हसन ने पाँव कारपेट पर रखकर खड़े होते पुरसोच अंदाज में कहा। वो क्या? नूरे ने बेइख्तियार पूछा। यही कि मैंने ऐसा कौन सा गुनाह कर दिया था जिसकी सज़ा मुझे तुम्हारी शक्ल में मिली। हसन ने अलमारी से कपड़े निकाल कर बाथरूम की जानिब बढ़ते हुए अफसोस ज़दा लहजे में कहा तो वो वहीं खड़ी उसकी बात का मतलब समझने लगी और समझ आते ही उसका पारा हाई हुआ। वो इतनी बुरी थी कि वो उसे अपने गुनाहों की सज़ा समझ रहा था। सोचते हुए वो ड्रेसिंग टेबल के सामने खड़ी होती खुद को ज्वेलरी के बोझ से आज़ाद करवाने लगी। वो ज्वेलरी और दुपट्टा उतार कर बाल खोलने लगी, जिस पे न जाने ब्यूटिशियन ने कौन कौन से स्प्रे किए थे। बाल खोलकर उनमें ब्रश करती वो बालों की ढीली सी चुटियाँ बनाकर अलमारी की जानिब बढ़ी और वहाँ से अपने लिए नाइट ड्रेस निकाल कर हसन के बाथरूम से बाहर आने का इंतज़ार करने लगी। कुछ देर बाद हसन बाहर आया तो बाथरूम की जानिब बढ़ी। उसके चुपचाप गुजर जाने पर हसन को हैरत हुई थी, मगर फिर सर झटकता हाथों से बाल संवार कर बेड पर बैठ गया। जो इंकशाफ उस पर हुआ था उसके बारे में सोचकर वो खुद को परेशान नहीं करना चाहता था।
वो जहनी और जिस्मानी तौर पर थक चुका था। तभी बिस्तर पर लेटते ही उसकी आंख लग गई। नूरी फ्रेश होकर आई तो बेड पर लेटे फाइक हसन पर निगाह पड़ी, जो बेफिक्री से सो रहा था। उसकी बेनियाजी पर वो दांत पीस कर अपनी किस्मत को कोसती आईने के सामने खड़ी बाल बनाने लगी। उसके बाल घने सियाह थे, मगर कमर तक आते थे। बाल बनाकर उसने पुश्त पर डाले और बेदिली से हसन को देखा। वो नई नवीली दुल्हन थी। उसके भी कुछ अरमान थे जो पूरे नहीं हो पाए थे। ऐसा नहीं था कि उसे हसन से नफ़रत थी, बस एक चिढ़ सी थी जो हसन से पहली मुलाकात से वो हसन के लिए महसूस करने लगी थी। शादी से पहले उसने फ़ाइक को सोचा था, उससे अपनी हर खुशी और हर गम बांटने का सोचा था, मगर सारी उम्मीदें, सारी ख्वाहिशें मान पड़ गई थीं। हसन को तो शायद वो पसंद ही नहीं थी, तो वो कैसे उसकी हर ख्वाहिश पूरी करता। शायद अब ज़िंदगी समझौते के तहत ही गुजरेगी। ये सोचती हुई वो बेड पर एक साइड पर बैठी। उसने हसन को देखा जो हर सोच से बेनियाज था। उसका रवैया याद करते उसका दिल बुरा हुआ था। निकाह के बोलों का असर था या हकीकत के इल्म होने का, वो हसन को शौहर के रूप में कबूल कर चुकी थी, मगर उसका रवैया उसे हज़म नहीं हुआ था। वो एक मुकम्मल मर्द था, हसीन, वजी, दराज कद, बुर्दबार, पढ़ा लिखा और वेल सेटल्ड, और वो खुद चश्मिश, गंदमी रंग, छोटा कद, वो तो शायद उसके काबिल ही नहीं थी। तभी तो उसने नूरे पर ध्यान नहीं दिया था, वरना जितनी भी चिढ़ होती शादी के बाद तो हर मर्द ठीक हो जाता है। यही सब सोचते वो हसन को देखे गई थी, जो सोया हुआ बहुत मासूम लग रहा था। वो बहुत पुरएतमाद थी, कभी एहसास कमतरी का शिकार ना हुई थी, लेकिन हसन के रवैये ने उसे बहुत कुछ सोचने पर मजबूर कर दिया था। आखिर कौन शौहर होगा जो अपनी शादी की पहली रात ही अपनी बीवी को अपने गुनाहों की सज़ा करार देगा। इन सब में वो ये नहीं सोच रही थी कि अचानक उसे अपनी बीवी के रूप में देखते वो शॉक्ड हुआ है, ना ही ये कि उसे ये सब हज़म करने के लिए वक्त की ज़रूरत है। वो बस अपनी खुद साख्ता सोचों में मगन नींद में डूब गई थी। बेड पर गुलाब के फूलों की मसहरी वहीं अपनी बेकदरी पर मुंह बसोड़ती रह गई थी। जी फ्रेंड्स, तो कैसा लग रहा है आपको Kanwal Ikram का नावल Kuch Is Tarah? उम्मीद है आपको पसंद आ रहा होगा। हमें अपने कमेंट सेक्शन में अपनी राय से ज़रूर आगाह करें और इसका सेकंड पार्ट भी हम आपके लिए जल्द ही अपलोड करते हैं। तब तक के लिए टेक केयर एंड अल्लाह हाफ़िज़।